जर्मनी की सरकार एक युनिवर्सिटी बनाने जा रही है सौ अरब डॉलर के खर्चे से जो सिर्फ आयुरवेद पे ही काम करें अमेरिका की सरकार अरबों डॉलर इन्वेस्ट कर रही है क्योंकि अमेरिका की सरकार जानती है बीस साल के बाद यही चलने वाला है तो धड़ा धड़ पेटेंट ले रहे हैं हल्दी पे ले लो इस पे ले लो इस पे ले लो और हम अभी भी गहरी नीद में सो रहे हैं अगर दम नहीं होता हल्दी में तो अमरीकी सरकार ने 33 पेटेंट कैसे ले लिए दम नहीं होता काली मिर्च में तो वहाँ 22 पेटेंट है काली मिर्च पर और सबसे लेटेस पेटेंट पता काली मिर्च का क्या है कि इसको चूसो तो खासी ठीक हो जाती है अमेरिका ने इस पर पेटेंट किया हुआ कि काली मिर्च को चूसने मातर से खासी ठीक हो जाती है ये तो हमारे देश में लाखों माता है बहने रोज करती है सब जानते हैं कि काली मिर्च को चूसो तो खासी ठीक हो जाती है उन्होंने पेटेंट करा लिया इस पर हमें मालूम ही नहीं है अब तो गोमूत्र पर पेटेंट करा ले रहे हैं वो तो वो तो लूट रहे हमारी संपत्ती को हम सो रहे हैं अभी भी कुम्ब करण की नीद में तो मैं आप से कहने आया जागो इस भारतिय चिकित्सा व्यवस्था का प्रचार करो और इतना प्रचार करो कि ये एलोपेथी बह जाए यहां से क्योंकि हमें ये चाहिए नहीं और इसकी हमें आवश्चक्ता भी नहीं बहुत लोग कहते हैं जी कुछ तो आवश्चक्ता है कहां सरजरी में तो हम सरजरी अपनी लाएंगे यूरोप वाली सरजरी में क्यों जाएंगे हमारे यह जो सरजरी होती थी 200 साल पहले उसको revive करेंगे उसके school खोलेंगे उसके college खोलेंगे कही ना कहीं गाओं में कोई ना कोई विशेशग मिलेगा उसको guru बनाएंगे उससे सीखेंगे वो आगे सिखाएगा सबको तो हम तो अपनी चीजें पर जाएं उनका भरोसा करें उनको प्रचारित करें और इनको आगे बढ़ाएं ये ताकत आप सब में है बस आप एक बार संकल्प लेके काम करो और संकल्प लेके काम कैसे करें आप बोलोगे जी अपने पास तो समय नहीं है समय तो आप सब के पास है लेकिन समय का नेयो जन नहीं हमारे पास बहुत समय है जो हम TV के सामने बरबाद करते हैं सास भी कभी बहुती देखने हैं जिसमें कुछ भी आयरुवेदिक नहीं है उसमें एक ही कहानी है किसी की पत्नी किसी के पत्नी के साथ भाग गई किसी का पती किसी दूसरी की पत्मी के साथ भाग लिया कोई पुरुष तीन महिलाओं के चक्कर में कोई महिला तीन पुरुष के चक्कर में क्यों स्ट्रमे टाइम बेकार कर रहे हुँ भाई ये सास भी कभी बहुती बिल क्लिंटन को देखने की चीज है क्योंकि वो extra marital affairs का champion रहा है वो देखे तो समझ में आता है हम क्यों इसमें समय खराब करें हम तो ये टीवी में फालतू समय जाता है इसको बचा लो और सिनेमा में जाता है वो और ज़्यादा बचा लो क्योंकि सिनेमा में कोई मनोरंजन नहीं है अब ये क्या मनोरंजन है एक हीरो एक हीरोईन शुरू में अलग हो जाएंगे अंत में मिल जाएंगे बीच में विलेन आएगा थोड़ी देर डिशुम डिशुम कहानी कतम क्या है मनोरंजन फिर उसमें कोई हीरो आएगा 25 मंजिल की मारत पे चड़ेगा कूदेगा और पेंट भी नहीं फटेगी उसकी 25 मंजिल से कूदेगा फिर एक हीरो आएगा मोटर साइकल लेके चलेगा दीवार तोड़के निकलेगा सिर नहीं फटेगा दीवार फट जाएगी फिर एक हीरो आएगा डिशुम डिशुम करेगा एक मिनट में 20 गुंडों को मा अब ये हीरो इतने ही ताकतवर हैं तो सरकार ने ट्रक भरवर के कार के लिए उद्व में क्यों नहीं भेज दिया इन सब भाईया ये हीरो नहीं है सब जीरो हैं मालूम है ये सब दाउद इबराहिम के चेले हैं आपको मालूम है CBI इंक्वैरी चल रही है एक एक की कलाई ख करे के नाचके आते हैं दाऊद इबराहिम के दिये गए पैसे से फिल्मे बनाते हैं और दाऊद इबराहिम इस समय पोस्ट वंटेड क्रिमिनल है जिसको पुलिस गिरफ़तार करना चाहती है क्योंकि Bum Blast सबसे ज़्याधा वही कराता है उस दाऊद इबराहिम के पैसे पर बर्बाद मत करो, क्योंकि विद्यारती जीवन में मैं बहुर्त सुना करता था, टाइम इस मनी, और इसको आप खर्च कर रहे हैं। और आप जानते हैं, गया हुआ समय वापस नहीं आएगा, तो ये फाल तू समय सिनेमा में, टीवी में जो बर्बाद कर रहे हो, इसको भारतिय चिकित्सा पद्धिती के प्रचार में लगाओ। अब आप बोलोगे जी, प्रचार कैसे होगा तरीके मैं बताता हूँ। आप छोटी-छोटी टीम बनाओ, गुरूप बनाओ, आप तो थोड़ा होमियोपैथी जानते हो नो, तो होमियोपैथी में ऐसी बहुत दवाएं हैं, जिनको सेलेक्ट करो, जिनका बेस आयुरवेद का है। और खासकर ऐसी बहुत दवाएं हैं, जो 100% वेजिटेरियन हैं, बने फूल, पौधे, पत्ती से बनी हुए हैं, है ना, उनकी एक सूची बनाओ, इनी दवाओं का उप्योग करो, नोजोट्स में जाओ ही मत, जरूरत नहीं है उसके, मैं होमियोपेथी पढ़ाई करके नहीं, पढ़ पढ़ के सीखा, और मैंने ये तै कर लिया कि जिन्दगी में कभी नोजोट्स का इस्तेमाल नहीं करूंगा, कितना भी सीरियस पेशेंट आए, और आपको सुनकर आश्य होगा, मैक्सिमम सीरियस पेशेंट्स को मैं बैला डोना से ठीक कर लेता हूँ, एक बार, एक होमियोपेथी कॉलिज के प्रिंसिपल ने मुझे पूछा कि राजी पर ये सभी क्रोनिक केस क्लियर करती है, कैसे करती है, मैंने का ध्यान से देखो तो बहुत सारे पेशेंट मे बैला डोना ही निकलती है, हम ध्यान नहीं देते, इसलिए इधर उधर बटकते रहते हैं, जब अकेली बैला डोना इतने काम कर सकती है, तो काई को ऐसी मेडिसिन में जाना जो अपनी चरित्र से, प्रकरती से, सुभाओ से मेल नहीं खाती, भारत में जानते हैं, मैक्सिमम लोग शाकाहरी हैं, सुभाओ हमारा शाकाहरी पने का है, तो दवाएं भी वोई सेलेक्ट कर लो जो शाकाहरी हैं, इन दवाओं की सूची बना लो और इनको लेके गाउं गाउं जाओ, रविवार में जब छुट्टी होती है, दो तीन गंटे के चिकित्सा शिविर का ग्यान दो, हमारे देश में अब मुझे ये समझ में आने लगा है, कि किसी भी भारतिय नागरिक को चिकित्सा सुविधा की जरूरत नहीं है, चिकित्सा की ज्यान की जरूरत है, हेल्थ फैसेलिटी इस नहीं चाहिए, नालेज की बहुत कमी。 और इतनी कमी है कि पढ़े लोग उससे जादा पीड़ेते हैं, छोटी-छोटी बातें नहीं जानते, पानी को उबाल के पीना, ये इतनी छोटी सी बात है, लेकिन आज के समय की बीमारियों में सबसे इफेक्टिव हैं, खास कर तीन महीने की ये जो, तो आप उनको बता दो भाईया, पानी उबाल के पी जो आयरुवेद की है न वो जरूर सीख लो, दिन चरिया और रितु चरिया जरूर सीखो, आयरुवेद की बहुत आवश्यक है, और आपको मैं किताब का नाम बोलके जाता हूं, इसको पढ़ो, भगवत गीता जैसे पढ़ी जाती है, रामचरित मानेस जैसे पढ़ी जाती है, उस किताब का नाम है अश्टांग हिर्द है, इसका एक दूसरा नाम भी है अश्टांग संग्र है, पुराना नाम अश्टांग हिर्द है, ये किताब का जो स्वस्थ वरत है न, वो ऐसे पढ़ो जैसे आप धार्मिक पुस्तक पढ़ते हो, और उसको बार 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 पढ तो याद हो जाएगा, कंठस्त हो जाएगा उसमें 2000 सूत्र है ये सूत्र लोगों को बताना शुरू कर दो छोटे छोटे सूत्र हैं, जैसे खाना खाने के बाद पानी मत पियो स्वस्थ रहना है जिंदगी भर तो खाने के एक गंटे के बाद पानी पियो, क्यों नहीं पियें वो आप सब जानते हो, सरल भाशा में उनको समझा दो फिर उनको बोलो पानी पियो तो घूट भरबर के पियो, सिप करके पियो ताकि जादा लार शरीर में जाए वात पित्त कफ तीनों संतुलित रहे ठंडा पानी कभी मत पियो मैंने दुनिया में ठंडे पानी पीने वालों को बहुत देखा है यूरोप और अमेरिका के लोग चिल्ड वाटर पीते है बरफ का पानी फ्रीज में रखके पीते है परिणाम जानते हैं क्या होता है सबेरे जब टोइलेट रूम में जाते हैं तो एक-एक घंटे बाहर ही नहीं आते उनको पूछो भाई तुम क्या कर रहे थे एक घंटे वहाँ तो कहते हैं नियूस वेपर पढ़ रहे थे मैगेजीन पढ़ रहे थे क्यों पढ़ रहे थे स्टूल पास नहीं होता क्यों नहीं होता कॉंस्टिपेशन है जोर लगाना पड़ता है फिर भी नहीं होता गाना भी गाते हैं मेरे सपनों की रानी कभी आएगी फिर भी नहीं आती और अंतिम दुश्परिणम पता है क्या होता है उनको पेट साफ तो होता नहीं तो सांस में से भेंग कर बद्बू आती है किसी अमेरिकन यूरोपियन के नजदीक बैठ जाओ अगर वो लिस्ट्रिन स्प्रे करके नहीं आया तो एक मिनट नहीं बैठ सकते है हर समय उनको माउथ फ्रेशनर इस्प्रे करना पड़ता है क्योंकि अंतरियां साफ नहीं है कबजियत है मल भरा हुआ है उसमें कचरा जमा है फिर उनके पसीने में से भी बद्बू आती है क्यों? कबजियत बहुत है और पसीने की बद्बू दूर करने के लिए डियोडरेंट इस्प्रे करते रहते हैं और आप तो सब जानते हो कि अगर कबजियत है तो बाल भी कड़क रहते हैं तो उन कड़क बाल को सॉफ्ट करने के लिए क्या-क्या सब करते हैं शेम्पू लगाते हैं शेम्पू के बात पता नहीं क्या-क्या लगाते हैं ये सब वो जो करते हैं ना उनकी मजबूरी है स्टेटस सिंबल नहीं है इसको अपने दिमाग से निकाल दो कि ये कोई स्टेटस सिंबल तो सरल भाशा में समझाओ ठंडा पानी पीने से ये होता है मत पियो समझ जाएंगे फिर उनको बोलो सवेरे उठो तो सबसे पहले पानी पियो फिर उनसे बोलो खाना खाओ तो बैठ के खाओ कभी भी खाना खाओ तो पूर्व दिशा में सिर करके सौरी मूँ करके खाओ सो तो पूर्व दिशा में ये अस्टांग हिर्दर में इतने अद्बुत छोटे छोटी बातें हैं, तो संस्कृत में हैं, लेकिन अब तो उसका हिंदी भी आने लगा है, तो हिंदी ले लो, हिंदी वर्जन ले लो, इसको पढ़ो, बार-बार पढ़ो, और ये जाके गाउं में सब को बताओ, फिर उनक पैथी से भी इलाज करो, तो उसकी मूल दवा जरूर बता दो, उनको ये ग्रीक और रोमन नाम में मत फसाओ, आप कोगे जी मैं तो ओसीमम दे रहा हूं, उनको को ये तो तुलसी का रस है भईया, तुमारे घर में फूलों से बनी हुई है, आसानी से मिलती है, जैपुर मे मिलती है, दिल्ली में मिलती है, बंडारी वालों को आकसर ओर दे के रखो, हमको इतनी बेजो, उनको जो पता चल गया कि आप प्रचार के लिए कर रहे हो, तो मुफत में भी दे देंगे आपको, तो इस तरह से आप गाउं गाउं जाओ, छोटे छोटे शिविर लगाओ, ग ऐसा भी देते हैं, समय भी देते हैं, और चार बजे रामदेव जी कहें, टांग उपर उठा लो, तो उठा लेते हैं, कैसर नीचे कर दो, तो कर लेते हैं, ऐसे कर लो, तो कर लेते हैं, क्यों परेशान हैं, दुखी हैं, शरीर उनका साथ नहीं दे रहा हैं, और इतने दु में ये सब आपके भगत हो जाएंगे और ये भगत हो जाएंगे तो कहो आप भी प्रचार करो इसके वो भी करें आप भी करो तो ये इतना तेजी से मल्टिप्लाई करेगा कि दो पांच साल में अलोपैथी का बाजा बच जाएगा और बजा देना है अपने को हाँ ये एक टीवी चैनल शुरू करने जा रहा हूं एलोपैथी का बाजा बजाने के लिए इनकी सब पोल खोलनी है मुझे हाँ इनकी इतनी पोल है मेरे पास कम से कम मेरे पास कम से कम डेड़ हजार से ज्यादा डॉकुमेंट्स हैं जो एलोपैथी के गंदेपन को सिद्ध करने वा यह कितने अंसाइंटिफिक हैं वो बताने वाले हैं कितने डॉकमेटिक हैं वो बताने वाले हैं मेरे पास ऐसे बहुत इंटर्व्यूज हैं बड़े-बड़े डॉक्टरों के वो कहते हैं कि हम कोई डाइग्नोसिस नहीं करते हैं तीर मारते हैं लग गया तो ठीक नहीं तो तुक्का और वो कहते हैं हम तो एक ही सिद्दान पे काम करते हैं, trial and error, trial and error देते जाओ, गलतियां करते जाओ, देते जाओ, गलतियां बहले मर जाए patient उसे, हमारे पास तो कम से कम यह नहीं है, trial and error वाला, हम तो जानते हैं कि तुलसी है, तो उसके यह गुण है, तो यह result आना ही चाहिए, हमको सब मालूम है fix है, यहाँ variation नहीं है मैं थी कि जो result चरक रिशी को मिले, वो आज भी मिलते हैं इसमें इतना सातत्य है variation कहीं भी नहीं है तो जो विज्ञान में सातत्य होता है सत्य ग्यान वही होता है तो हमारे पास जो सत्य ग्यान है इसको लेकर आगे बढ़ें और इसके अपने जीवन में भी और दूसरों के जीवन में प्रयोक करने के लिए प्रेरित करें